Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे दूध के कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में। तो शुरू करते हैं। दूध का उपयोग शरीर का वजन बढ़ाने के लिए। एक गिलास दूध में पंद्रह मुनक्का बीज निकालकर डाल दें, फिर उबालकर पीने जैसा ठंडे होने पर एक चम्मच देसी घी और तीन चम्मच शहद डालकर पिएं। इससे शरीर का वजन बढ़ेगा। एक चम्मच कच्चे दूध में जरा सी केसर पीसकर होठों पर मालिश करने से होठों का कालापन दूर हो जाता है और कांति बढ़ती है। गर्म दूध पीने से हिचकी बंद हो जाती है। थकान दूर करने के लिए एक गिलास गर्म दूध पिएं, इससे थकान दूर हो जाती है। बाल काले करने का घरेलू उपाय। दो किलो दूध उबालकर उसमें सौ ग्राम नील मिलाकर दही जमाएं। उसे बिलोकर घी निकालकर लोहे के ईमानदस्ते में लोहे की मूसली से इतना रगड़ें कि सारा घी काला हो जाए। इस घी को बालों पर लगाने से बाल काले हो जाते हैं। श्वास नली के रोगों के इलाज में दूध का उपयोग। एक गिलास पानी, एक गिलास दूध में पाँच पीपल के पत्ते डालकर इतना गर्म करें कि केवल दूध ही बचे, पानी जल जाए। फिर इसमें शक्कर डालकर नित्य सुबह शाम पिएं। इससे श्वास से संबंधित सभी प्रकार के रोग ठीक हो जाएंगे। यक्ष्मा के इलाज में दूध का उपयोग। सात कली लहसुन की पीसकर दो चम्मच शहद में मिलाकर सेवन करें। इसके एक घंटे बाद एक गिलास दूध, एक गिलास पानी, चार चम्मच पीसी हुई मिश्री, आठ पीपल सब मिलाकर अच्छी तरह उबालें। आधा भाग रहने पर इसे उतार कर इसमें एक चम्मच घी और तीन चम्मच शहद मिलाकर पाँच मिनट तक उलट पुलट कर फेंटते रहें। इसके बाद इस दूध को पिएं। इससे यक्ष्मा रोग में बहुत ही लाभ होगा। कुकर खांसी के इलाज में दूध का उपयोग। एक कप दूध, एक कप पानी मिलाकर उबालें। आधी मात्रा में रहने पर इसमें आधा चम्मच घी मिलाकर पिलाएं। इस प्रकार तीन बार रोजाना दो सप्ताह तक पिलाएं। इससे कुकर खांसी ठीक हो जाएगी। मुहासों के इलाज में दूध का उपयोग। चार चम्मच बेसन दूध में गूंथ कर एक नींबू निचोड़कर चेहरे पर नित्य एक महीने तक मलें। इससे चेहरा साफ हो जाएगा और मुहासे ठीक हो जाएंगे।
आधे सिर के दर्द में दूध का उपयोग। 250 ग्राम दूध में स्वाद के अनुसार चीनी डालकर इसे अच्छी तरह उबालें। फिर दो चम्मच देसी घी डालकर सूर्योदय से पहले पिएँ। कुछ दिन प्रयोग करने से आधे सिर का दर्द ठीक हो जाएगा। मलेरिया के इलाज में दूध का उपयोग। एक गिलास दूध में आठ मुनका, आधा चम्मच सौंठ डालकर इसे उबालें। इसे उबालकर ठंडा होने के बाद नित्य सुबह शाम पिएं। इससे मलेरिया ठीक हो जाता है। Okay friends, thanks for watching this video.